आज मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूँ स्टफ्ड भिंडी कुरकुरे की रेसिपी। ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है और इसे बनाना इतना इजी है कि आप घर पे नॉर्मली इसे इजीली बना सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को जाकर सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन वाला घंटी को प्रेस करके ऑल पे कर ले ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे। यकीन मानिए दोस्तों, आप इसे घर पे एक बार बनाएं, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा और आपको इतना पसंद आएगा कि आप हमेशा इस रेसिपी को बनाना पसंद करेंगे। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं।
हेलो एंड welcome दोस्तों, मेरा नाम है सचिन और आप देख रहे हैं Desi chaska kitchen. तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है दोस्तों, वीडियो पर लास्ट तक बने रहे।
तो हमारा भिंडी का स्पेशल रेसिपी बनाने के लिए सबसे पहले हमने लिया है भिंडी। भिंडी हमने डेढ़ सौ ग्राम जैसा लिया है और देखिए भिंडी को हमने स्टफ करके सब निकाल लिया। सॉरी स्टफ नहीं, मतलब उसको हल्का कट करके सारा उसके अंदर से जितना भी इंग्रेडिएंट है जैसे दाना वगैरह है उसका वो हम निकाल लिए हैं बाहर। तो देखिए किस तरह से हम उसको निकाल रहे हैं बाहर। तो देखिए इस तरह से बीच से एक कट लगा देना है, साइड पार्ट को हल्का हल्का कट करके देखिए इस तरह से आप उसे निकाल सकते हैं। तो देखिए हम इसमें एक उंगली डाल के हल्का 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 प्रेस करके इसे हम निकाल सकते हैं। तो देखिए कितना इजी तरीका से हमारा ये निकल जा रहा है। तो जब ये हमारा निकल जाए तो हमने प्रॉपरली सारा उस भिंडी को निकाल के इसी तरह से निकाल के जितना भी दाना रहता है उसको निकाल के साइड में रख लिया है। तो चलिए अब हम इसको जो अंदर में स्टफ्ड करेंगे उसका जो बेसन का स्टफिंग हम उसमें ऐड करेंगे, तो चलिए उसको रेडी कर रहे हैं। तो हम स्टफिंग करने के लिए सबसे पहले हम चार चम्मच जैसा बेसन लिए और बेसन में थोड़ा सा हम अदरक लहसुन का पेस्ट उसमें ऐड कर दिए। और पेस्ट ऐड करने के बाद अब इसमें हम कुछ मसाला ऐड करेंगे। आप चाहे तो अपने स्टाइल में कुछ मसाला वगैरह एक्स्ट्रा ऐड कर सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ पे हाफ चम्मच जैसा हल्दी ऐड कर रहे हैं और साथ में हम लाल मिर्च ऐड करेंगे हल्का सा। लाल मिर्च आप चाहे तो स्किप कर सकते हैं। और साथ में देखिए यहाँ किचन किंग हम थोड़ा सा ऐड किए। तो यहाँ सारा मसाला करीबन हाफ चम्मच के जैसा ही है। और लास्ट में हमने हाफ चम्मच जैसा डाला जीरा पाउडर। तो जीरा पाउडर डालने से थोड़ा सा फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। और हम हर एक वीडियो में बोलते हैं कि नमक आप अपना टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें, तो नमक अपना अपना टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें तो ज़्यादा बेटर रहेगा। तो देखिए अब हम इसको मिक्स कर लेते हैं बढ़िया से। तो फाइनली इसे हम मिक्स कर लेंगे बढ़िया से। तो देखिए ये हमने मिक्स करके रेडी कर लिया है। जब हमारा बेसन का बैटर रेडी हो जाए परफेक्ट तरीका से, तब हम लेंगे जो हमने भिंडी को दाना जो अंदर से निकाल के पहले से ही रख लिया था, तो इसे हम इस तरह से स्टफ करेंगे। तो देखिए हम यहाँ हाथ की मदद से ही इसके अंदर स्टफिंग कर रहे हैं। आप चाहे तो चम्मच से भी कर सकते हैं, बट चम्मच में अंदर तक परफेक्ट तरीका से नहीं हो पाएगा, इसलिए मैं हाथ से ही कर रहे हैं। आप चाहे तो चम्मच की मदद से भी कर सकते हैं। तो चलिए धीरे धीरे करके स्टफिंग हम सारा को कर लेंगे। तो देखिए इस तरह से स्टफिंग कर लेना है। तो देखिए परफेक्ट तरीका से देखने में ही अभी कितना सुंदर लग रहा है और ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होगा और इसके अंदर एक क्रंचीनेस बन जाएगा। जब हमारा बेसन अच्छा से फ्राई हो जाएगा तो ये अंदर से क्रिस्पी भी हो जाएगा और भिंडी का टेस्ट जो होता है एकदम खिल के आएगा और इतना अच्छा लगेगा, खाने में भी इतना टेस्टी लगेगा कि आप हमेशा बनाने में इंटरेस्टेड हो जाओगे इस रेसिपी को। तो देखिए अब हम एक एक पीस करके इसमें ऐड कर देंगे।
आप चाहे तो साथ में एक साथ मत डालिएगा, क्योंकि एक साथ में डालने से चिपक जाएगा आपस में। तो इस तरह से डालने से, धीरे धीरे करके डालने से वो बढ़िया से फ्राई होगा। तो देखिए ये आपस में चिपकेगा नहीं। तो देखिए यहाँ पे एक हमारा खुल चुका है और वो तो और क्रिस्पी हो जाएगा। तो धीरे धीरे हम इसे फ्राई करेंगे और ज़्यादा ज़्यादा हाई फ्लेम में पकाना नहीं है इसे, मीडियम फ्लेम में ही पकाएंगे ताकि ये अच्छे से क्रिस्पी हो जाए अंदर तक। तो देखिए इस तरह से हमें पकाना है और करीबन हमें छः से सात मिनट तक इसे पका लेना है बढ़िया से। और ये हमारे छः से सात मिनट पकने के बाद ये हमारा रेडी हो चुका है। तो चलिए इसे अब हम निकाल लेते हैं एक प्लेट में। तो सारा एक्सेस ऑयल को हम इसमें निकाल लेंगे और आप चाहे तो पेपर वगैरह में भी रख सकते हैं ताकि उसमें हल्का फुल्का ऑयल रहे तो उसको सोक कर ले पेपर। तो चलिए इसको अब हम निकाल लेते हैं। तो इसको सारा को हम निकाल लेंगे। तो देखिए देखने में ही कितना सुंदर लग रहा है। अब हम इसको सर्व करते हैं। तो देखिए सर्व करते हुए हमारा और भी ज़्यादा सुंदर लग रहा है। देख लीजिए एकदम इतना सुंदर लग रहा है कि एकदम रहा नहीं जा रहा है। तो रेसिपी आपको कैसा लगा दोस्तों कमेंट में ज़रूर बताएं। अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन वाला घंटी को प्रेस करके ऑल पे कर ले ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे।